Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class ninth I C S C ML Aggarwal exercise 8 के क्वेश्चन नंबर 6 से आपको बताएंगे। उससे पहले इससे जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें क्वेश्चन नंबर 4 का जो सेकंड पार्ट था वो मैंने गलत उतार लिया था और उसी के हिसाब से उसका आंसर भी आ गया था। तो फिलहाल के लिए मैं क्वेश्चन नंबर 4 का सेकंड पार्ट सही तरीके से आपको बताऊंगा, मतलब जो क्वेश्चन था उसका सोल्यूशन दूंगा। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 6 से फर्दर मूव करेंगे। तो देखेंगे कि फोर्थ का क्वेश्चन नंबर 4 का सेकंड पार्ट हमसे क्या कहता है। 5 की पावर 0 इंटू 4 की पावर माइनस वन प्लस 8 की पावर वन अपॉन थ्री, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। इसको हमें सॉल्व करके एक पर्टिकुलर वैल्यू निकालनी है। ओके, किसी भी नंबर की पावर 0 होता है, कई बार बता चुका हूँ, उसका आंसर कितना आता है, 1 आता है। इंटू 4 की पावर माइनस वन, तो इसको हम कह देंगे फोर अपॉन वन। फोर लिखा है, इसका मतलब क्या है, फोर अपॉन वन लिखा है की power minus one plus eight को हम लिख सकते हैं 2 की पावर 3 और बाहर ऑलरेडी पावर कितनी दी है, 8 को लिख सकते हैं 2 की पावर 3 और बाहर ऑलरेडी पावर कितनी दी है, वन अपॉन थ्री। थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा। देखिए ये हो जाएगा 1 इंटू, इसको रेसिप्रोकल करेंगे, जो नेगेटिव पावर है वो पॉजिटिव बन जाएगी। फोर अपॉन वन का रेसिप्रोकल क्या होगा, वन अपॉन फोर। रेसिप्रोकल का मतलब होता है अल्टी पल्टी, ठीक है, जो नीचे था वो ऊपर चला गया, जो ऊपर था वो नीचे आ गया। माइनस वन है तो पावर कितनी होगी, plus one, plus one power हम लिखेंगे नहीं, प्लस टू। इसको वन अपॉन वन कर लेंगे तो वन वन ज़ा वन और वन फोर ज़ा फोर प्लस टू, जो हो जाएगा फोर टू ज़ा एट और plus one nine upon two, ठीक है, फोर टू ज़ा एट और प्लस वन नाइन। ये सब चीज़ें मैं कई बार बता चुका हूँ, ठीक है। जिसके अपॉन में कुछ नहीं होता मतलब उसके अपॉन में 1 है, ठीक है, जिसके अपॉन में कुछ नहीं होता मतलब उसके अपॉन में 1 है, और जहाँ पे भी अपॉन में 1 होगा हम डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके इसमें प्लस या माइनस जो भी बीच में दिया रहेगा वो हम कर देंगे। इसको जब आप उसमें चेंज करेंगे मिक्स फ्रैक्शन में तो ये आपका ये आएगा four whole one upon two and this is your final answer. Okay student, आप इसका फटाक से स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन नंबर 6 से आपको फर्दर बताऊंगा, जल्दी से ले लीजिए। आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए इसको रब करते हैं। तो स्टूडेंट देखेंगे इस क्वेश्चन में हमसे क्या करने को कह रहा है, minus one upon twenty seven की whole power minus two upon three. तो देखिए जब कभी भी पावर नेगेटिव हो तो उसको पॉजिटिव करने के लिए हम क्या करते हैं, अंदर वाले को रेसिप्रोकल कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा minus twenty seven upon one की power two upon three. Okay, अच्छा एक बात और समझिएगा मेरी, कुछ बच्चे कहेंगे सर ये माइनस वन तो नीचे आ जाना चाहिए था। बिल्कुल सही बात है, माइनस वन नीचे आएगा, लेकिन माइनस साइन जो है वो बहुत ढीठ है, पलट के फिर कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ठीक है। ये सब बेसिक सी बातें हैं लेकिन आपको पता होनी चाहिए। 27 को हम लिख सकते हैं, समझिएगा मेरी बात, ठीक है, माइनस ट्वेंटी सेवन दिया है, तो माइनस ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं माइनस थ्री अपॉन वन का की power three into two upon three. मैंने क्या कहा, ज़रा इस बात को समझिए। Minus twenty seven upon one को हम लिख सकते हैं माइनस थ्री अपॉन वन की whole power three into two upon three. कैसे? ट्वेंटी सेवन का हम साइड में अगर एलसीएम निकालें तो ट्वेंटी सेवन जाएगा थ्री से नाइन बार में, फिर थ्री से थ्री बार में, फिर थ्री से वन बार में। तो आपकी जो थ्री की पावर थ्री है वही क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। या तो ऐसा समझ लीजिए कि आप ट्वेंटी सेवन को क्या लिख सकते हैं, थ्री की पावर थ्री। ठीक है, थोड़ा शॉर्ट में कर रहा हूँ इसलिए समझिएगा, थोड़ा शॉर्ट में कर रहा हूँ इस वजह से इसको समझिएगा। वन को हम क्या लिख सकते हैं, वन को चाहे हम वन की पावर टू लिख दें, चाहे वन की पावर थ्री लिख दें, चाहे कुछ भी लिख दें, वो वन ही रहेगा। ठीक है, इसको मैं एक स्टेप और बता देता हूँ, शायद आपका ये बाउंसर चला गया हो। देखिए इसको हम लिखेंगे माइनस थ्री की पावर थ्री अपॉन वन की power three upon two upon three. अच्छा, आप इस वजह से नहीं कंफ्यूज ना कि अंदर माइनस है, समझ लीजिए मेरी बात। Minus three into minus three into minus three करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, लेकिन फिर प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और three into three into three क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन। इस वजह से जो माइनस ट्वेंटी सेवन है इसको हम लिखेंगे माइनस थ्री की पावर थ्री, ना कि प्लस थ्री की पावर थ्री। इस बात में थोड़ा सा समझिएगा। ये हो जाएगा माइनस थ्री अपॉन वन की power three into two upon three, three से थ्री कैंसिल आउट हो गया। माइनस थ्री की पावर टू करेंगे तो आएगा नाइन, वन की पावर टू करेंगे तो आएगा वन, आंसर कितना आ गया नाइन। ओके, अच्छा इसको हम चलिए मिटा देते हैं। फिर हम देखेंगे सिक्सटी फोर की power minus two upon three divided by nine की power minus three upon two. तो फिर वही बात, इसके अपॉन में कुछ नहीं तो इसके अपॉन में हम क्या लिख देंगे, वन लिख देंगे। ठीक है, पहली बात तो आप ये करेंगे। ऐसा कर क्यों रहे हैं, ताकि हम इस नेगेटिव साइन को पॉजिटिव कर सकें। ठीक है, मतलब जो नेगेटिव पावर है उसको हम क्या बना सकें, पॉजिटिव बना सकें। ठीक है, अब देखिए ये माइनस टू अपॉन थ्री है, प्लस टू अपॉन थ्री कैसे होगी, जब हम वन अपॉन सिक्सटी फोर कर देंगे, यानी रेसिप्रोकल कर देंगे, अल्टी पल्टी कर देंगे। ठीक है, डिवाइडेड बाय इसको हम क्या लिख देंगे, वन अपॉन नाइन की पावर थ्री अपॉन टू। अब देखिए इसको हम लिख देंगे वन की पावर थ्री अपॉन फोर की power three power two upon three divided by one की पावर टू अपॉन थ्री की power two three by two. समझिए मेरी बात। नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर, सिक्सटी फोर को लिख सकते हैं फोर की पावर थ्री, और वन की पावर जितनी भी हमें रिक्वायर्ड होगी हम यहाँ पे लगा लेंगे, क्योंकि वन की पावर चाहे कुछ भी रखे वो पलट के वन ही आना है।
अब देखिए इसके बाद इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन फोर की होल पावर थ्री, बाहर क्या है into two upon three divided by one upon three की power two into three upon two. Two से टू कैंसिल आउट हुआ, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हुआ। वन की पावर टू करेंगे तो आएगा वन, फोर की पावर टू करेंगे तो इतना हो जाएगा सिक्सटीन डिवाइडेड बाय वन की पावर थ्री करेंगे, समझिएगा मेरी बात, वन की पावर थ्री करेंगे तो आएगा वन, लेकिन थ्री की पावर थ्री करेंगे तो आएगा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्सटीन। डिवाइड का साइन मल्टीप्लाई में चेंज होगा, ये रेसिप्रोकल हो जाता है, ये सब तो बेसिक बात है, आपको आनी चाहिए। ट्वेंटी सेवन को वन से करेंगे ट्वेंटी सेवन, सिक्सटीन को वन से करेंगे हो जाएगा सिक्सटीन, तो ये आएगा one whole eleven upon sixteen, one whole eleven upon sixteen, and this is your final answer. Okay student, आप इसका फटाक से स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बाद मैं आपको इस एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा, जल्दी से ले लीजिए। I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए इसको रब करते हैं। तो स्टूडेंट देखेंगे इस क्वेश्चन में हमसे क्या करने को कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवन का फर्स्ट पार्ट है ट्वेंटी सेवन की power two n upon three into eight की power minus n upon six upon eighteen की power minus n upon two. तो इस बात को थोड़ा सा समझिएगा, देखिए कैसे करेंगे। ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं थ्री की पावर थ्री, आप साइड में प्राइम फैक्टराइजेशन से एलसीएम निकाल लीजिएगा, इंटू क्या है टू एन अपॉन थ्री है, ठीक है, इंटू एट को लिख सकते हैं टू की पावर थ्री, पावर में क्या है, पावर में क्या है माइनस एन अपॉन सिक्स, तो ये थ्री से जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसको आप थोड़ा बड़ा लिख दीजिए वरना कंफ्यूज होंगे, ये कुछ ऐसा दिया है, ठीक है। एट्टीन को आप लिखेंगे थ्री की power two into two, bracket के बाहर क्या रहेगा अभी भी माइनस एन अपॉन टू, इस बात को थोड़ा सा समझिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, थ्री वन जा थ्री टू जा हो गया, देखिए क्या बचा, ये ये बचा थ्री की power two n into two की power minus n upon two upon three की power two into minus n upon two into two की power minus n upon two. समझिएगा मेरी बात, ठीक है। टू से टू कैंसिल आउट हो गया, ये क्या हुआ थ्री की power two n into two की power minus n upon two upon ये बचेगा थ्री की power minus n into two की power minus n upon two. Two की power minus n upon two, two की power minus n upon two, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, ये हो जाएगा थ्री। अब देखिए दोनों का बेस सेम है और पावर डिफरेंट है, तो पावर जाहिर सी बात है ऊपर जाके क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। देखिए कैसे होगा, थ्री की पावर टू एन, एक साइन माइनस लगाएंगे, लेकिन ये ऑलरेडी माइनस है, तो अगले स्टेप में क्या हो जाएगा, जाहिर सी बात है माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, ये माइनस माइनस मिलकर क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो आंसर आएगा थ्री की power three n, and this is your answer, ठीक है। देखिए एक बार मैं फिर से बताता हूँ, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है।
थ्री की power two n upon three की पावर माइनस एन, ठीक है। ये जो आपका ए की पावर एम अपॉन ए की पावर एन वाला जो रूल था, रूल ऑफ एक्सपोनेंट में, तो वो होता क्या था, ए की पावर एम माइनस एन हो जाता था। यहाँ पे भी वही है, two n minus minus n कर दिया तो माइनस माइनस मिलकर क्या हो गया, जाहिर सी बात है प्लस हो गया तो थ्री एन हो गया, ठीक है। यहाँ पे माइनस एन ऑलरेडी था, इस वजह से यहाँ पे प्लस हुआ है, लेकिन अगर यहाँ पे मान लीजिए सिर्फ प्लस एन होता तो टू एन में से एन को माइनस कर देते तो थ्री की पावर एन ही आता, ठीक है। इसमें ज़रा भी कंफ्यूज नहीं होना है कि सर ने प्लस क्यों कर दिया, प्लस इस वजह से किया क्योंकि यहाँ पे माइनस माइनस प्लस बन गया। अब देखिए उसी तरीके से हम क्वेश्चन नंबर सेवन का सेकंड पार्ट भी देखेंगे, क्या कह रहा है, फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव की power n plus one minus twenty five into five की power two n upon five into five की power two n plus three minus twenty five की पावर एन प्लस वन। तो देखिए क्या होगा इसके बाद, फाइव इंटू इस ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं फाइव की पावर टू और ब्रैकेट में क्या रहेगा ऊपर एन प्लस वन, ठीक है, माइनस इसको लिख सकते हैं फाइव की पावर टू, सॉरी इस ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं फाइव की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू एन, ठीक है, समझिएगा ज़रा कंफ्यूज नहीं होना है। फाइव इंटू फाइव की power two n into five की पावर थ्री माइनस इसको लिखेंगे क्या हो जाएगा, फाइव की power two n plus one. इसको मैं फिर से बता देता हूँ, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। इस ट्वेंटी फाइव को लिखेंगे फाइव की पावर टू और ऊपर क्या है एन प्लस वन है तो n plus one as it is रहेगा मल्टीप्लिकेशन में टू के साथ, ठीक है। अच्छा अब देखिए ये कितना हो जाएगा, फाइव इंटू फाइव की power two n plus one minus, अब देखिए तो ये हो जाएगा टू प्लस टू एन, क्योंकि दोनों का बेस क्या है फाइव है तो पावर क्या हो गया आपस में ऐड हो जाएगी, अपॉन ये हो जाएगा फाइव की power two n into five की पावर थ्री और यहाँ पे कुछ नहीं किया, इसका मतलब क्या है फाइव की पावर वन दी हुई है, ठीक है, तो थ्री और वन मिलकर कितना हो जाएगा फाइव की पावर फोर माइनस फाइव की पावर टू ब्रैकेट में एन प्लस वन। समझिएगा आप, क्वेश्चन सॉल्व होने वाला है। फाइव इंटू फाइव की पावर टू ब्रैकेट में एन प्लस वन माइनस, अब देखिए दोनों में टू कॉमन है तो पावर में क्या करेंगे आप, टू को कॉमन ले लेंगे, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा वन प्लस एन या एन प्लस वन, ठीक है, एन प्लस वन और वन प्लस एन दोनों सेम है, ठीक है, अभी इन्हीं दोनों को कॉमन लेंगे नेक्स्ट स्टेप में। अच्छा यहाँ पे देखिए एक स्टेप में करने जा रहा हूँ, समझिएगा मैंने क्या कैसे किया है, ठीक है। ये हो जाएगा फाइव की power two n plus one into five की पावर थ्री माइनस फाइव की पावर फाइव की power two n plus two, यहाँ पे टू हो जाएगा, यहाँ पे फाइव की power two n plus one. देखिए थोड़ा समझिएगा, माफ करिएगा गर्मी बहुत है। देखिए मैंने फाइव की power two n dot five की पावर फोर को ब्रेक करके लिखा कैसे? जाहिर सी बात है फाइव की पावर फोर को ब्रेक करके लिख सकता हूँ फाइव की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू, वही चीज़ मैंने यहाँ पे किया है, ठीक है। ये चीज़ ये कैसे बनी ज़रा मैं इसको साइड में बता देता हूँ ताकि आपके मन में ज़रा भी कंफ्यूजन ना रहे। फाइव की power two n dot five की पावर फोर लिखा है, इस फाइव की पावर फोर को जो है आप फाइव की पावर टू और फाइव की पावर टू में क्या कर लीजिए, तोड़ लीजिए, फिर इन दोनों पे आप ऑपरेशन कर दीजिए, टू कॉमन ले लेंगे, अंदर क्या बचेगा, एन प्लस वन, ठीक है। या तो आप ये लिख सकते हैं या तो आप डायरेक्ट मिला के लिख दीजिए कि फाइव की power two n plus two into five की पावर टू, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो इसमें ज़रा भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। लेकिन आप मानिए तो आप इस स्टेप से इस स्टेप में ही आपकी बेहतरी है, क्योंकि डायरेक्ट क्या निकल आएगा, कॉमन निकल आएगा। तो ये हो जाएगा फाइव की पावर टू ब्रैकेट में n plus one into five की पावर टू, ठीक है। अच्छा अब देखिए फाइव की power two n plus one, five की पावर टू ब्रैकेट में एन प्लस वन, फाइव की पावर टू ब्रैकेट में एन प्लस वन, फाइव की पावर टू ब्रैकेट में एन प्लस वन, सीधा सीधा पूरा पूरा क्या निकल आया, कॉमन निकल आया। तो देखिए फाइव की पावर टू ब्रैकेट में एन प्लस वन कॉमन निकला, यहाँ क्या बचेगा, फाइव बचेगा, माइनस यहाँ क्या बचेगा, वन बचेगा, ठीक है। अपॉन इसमें भी देखिए ये दोनों चीज़ क्या है आपस में, कॉमन है। फाइव की पावर टू ब्रैकेट में एन प्लस वन इंटू अंदर क्या बचेगा, फाइव की पावर टू माइनस वन, ठीक है। फाइव की पावर टू ब्रैकेट में एन प्लस वन, फाइव की पावर टू ब्रैकेट में N plus one cancel out हो गया, पाँच में से एक गया बचा चार, फाइव का स्क्वायर करेंगे तो आएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में से वन जाएगा बचेगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। फोर वन ज़ा फोर सिक्स ज़ा, आंसर कितना आया one upon six, and this is your final answer. मैं थोड़ा सा फिर से बता देता हूँ ताकि आप ज़रा सा भी कंफ्यूज ना हो। ये इस एक्सरसाइज का one of the most important question है, ठीक है। ये दोनों ही हैं लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पे इनमें क्या किया आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा। इस 25 को हमने लिखा 5 की पावर टू ब्रैकेट में n plus one as it is था, ठीक है। अच्छा इस 25 को लिखा हमने 5 की पावर टू इंटू फाइव की power two n as it is the as it is था, सॉरी फाइव इंटू इसको हमने लिखा 5 की power two n dot five की पावर थ्री। अब जो बच्चों को इसमें कंफ्यूजन है वो ज़रा मेरी यहाँ पे बात देखें।
कि ए की पावर m into ए की पावर n होता है तो ये होता क्या है असल में? ये होता है ए की पावर m plus N. ये स्टेप से हमने ये सीखा है, तो हम इस स्टेप से इधर भी तो लिख सकते हैं, समझ रहे हैं? मतलब हमने एल एच एस से आर एच एस को सीखा है तो हम आर एच एस से एल एच एस भी तो बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए आर एच एस से एल एच एस ही बनाया है। ये हो गया फाइव की power two and dot five की पावर थ्री, ठीक है। अच्छा, ट्वेंटी फाइव को क्या लिख सकते हैं? फाइव की पावर टू ब्रैकेट में n plus one as it is जो कि बाहर है, मतलब ट्वेंटी फाइव के जो बाहर था, ठीक है। थ्री और वन मिलकर कितना हो जाएगा? फोर हो जाएगा। फिर इस फोर को जो है हमने ब्रेक करके यहाँ पे बता दिया था कैसे आया है, टू टू में तोड़ दिया, फिर यहाँ पे टू कॉमन ले लिया तो अंदर बचा n plus one dot five की पावर टू, ठीक है। यहाँ पे देखिए उसके बाद हमने फाइव की power two n plus one common ले लिया ऊपर नीचे, यहाँ फाइव बचेगा, यहाँ वन बचेगा, यहाँ ट्वेंटी फाइव बचेगा, यहाँ वन बचेगा। ये दोनों तो कैंसिल आउट हो गया, फाइव की power two n plus one एक दूसरे से, पाँच में से एक गया बचा चार, पच्चीस में से एक गया बचा चौबीस, वन अपॉइंट सिक्स आपका आंसर आ गया। स्टूडेंट आप इसका फटाक से स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बाद मैं आपको इस एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा, जल्दी से ले लीजिए। I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए इसको रब करते हैं। तो स्टूडेंट देखेंगे इस क्वेश्चन हमसे क्या करने को कह रहा है। क्वेश्चन नंबर एट का फर्स्ट पार्ट कहता है एट की power minus four upon three divided by two की पावर माइनस टू। तो देखिए जहाँ पे भी पावर निगेटिव होती है हम उसको पहला स्टेप क्या होता है, हम उसको फ्रैक्शन बना देते हैं अपॉन वन करके, ठीक है। तो कुछ ऐसा कर दीजिए आप। उसके बाद हम क्या टारगेट करेंगे कि अगर हम फ्रैक्शन को रेसिप्रोकल कर देते तो ये जो नेगेटिव पावर है ये पॉजिटिव बन जाएगी, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन अपॉन एट की power four upon three divided by one upon two की पावर टू की होल पावर हाफ। इसको हम लिख सकते हैं वन की पावर थ्री अपॉन टू की पावर थ्री की whole power four upon three divided by one की पावर टू अपॉन टू की पावर टू की पूरी की whole power one upon two. ये हो गया वन अपॉन टू की power three into four upon three divided by ये हो जाएगा वन का स्क्वायर यानी वन ही रहेगा, टू का स्क्वायर यानी फोर हो जाएगा कि whole power one upon two, three से थ्री कैंसिल आउट हुआ, वन की पावर फोर यानी वन, टू की पावर फोर यानी sixteen divided by one upon four की whole power one upon two, ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्सटीन। डिवाइड का साइन मल्टीप्लाई में चेंज हुआ तो ये चीज़ रेसिप्रोकल हो जाएगी यानी ऊपर नीचे हो जाएगी, फोर वन ज़ा फोर फोर ज़ा, बाहर क्या रहेगा कि पावर वन अपॉन टू, ये आ जाएगा वन अपॉन फोर की पावर वन अपॉन टू, इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे ज़रा देखिए। इसको लिखेंगे वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, ठीक है, फोर को क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर की पावर वन अपॉन टू, और ये हो जाएगा वन अपॉन टू की power two into one upon two. Two से टू कैंसिल आउट हुआ, आपका आंसर कितना आ गया, one upon two, and this is your final answer. देख सकते हैं बिल्कुल सीक्वेंस में किया है, ज़रा भी टफ नहीं है, बस वीडियो को अच्छे से देखिएगा। उसी के हम क्वेश्चन नंबर एट का सेकेंड पार्ट भी करेंगे, ये तो बहुत आसान है, देख लीजिए। ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं थ्री की पावर थ्री, एट को लिखेंगे टू की पावर थ्री, ये whole power two upon three minus power negative है, रेसिप्रोकल कर देंगे, पावर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी, प्लस फाइव की पावर ज़ीरो, किसी भी नंबर की पावर ज़ीरो हो, आंसर कितना आएगा, हमेशा वन आएगा, ठीक है, कितना आएगा, वन आएगा। अच्छा, ये हो जाएगा थ्री अपॉन टू की पावर थ्री, क्योंकि पावर क्या है दोनों में कॉमन है थ्री, तो उसको हमने बाहर लिख दिया, into two upon three minus four का स्क्वायर सिक्सटीन और प्लस वन, ठीक है। थ्री से थ्री कैंसिल आउट हुआ, आंसर कितना आया, नाइन का स्क्वायर करेंगे तो थ्री का स्क्वायर करेंगे तो आएगा नाइन, टू का स्क्वायर करेंगे तो आएगा four, minus sixteen plus one, ठीक है। अब समझिएगा, इन दोनों को हम पहले प्लस करेंगे क्योंकि बॉडमास के हिसाब से पहले प्लस करते हैं, तो हो जाएगा nine upon four plus one, फिर जो आंसर आएगा उसको हम क्या करेंगे, उसमें से सोलह घटा देंगे, ठीक है। नाइन फोर वन ज़ा फोर और प्लस नाइन कितना हो जाएगा, thirteen upon four minus sixteen, ठीक है। क्या मैं सही कर रहा हूँ? मेरा ख्याल है सही कर रहा हूँ जी, मैं सही कर रहा हूँ। थर्टीन माइनस फोर को सिक्सटीन से करेंगे आएगा sixty four upon four, minus करेंगे तो आएगा फिफ्टी वन, ठीक है, minus fifty one upon four. इसको जब सॉल्व करेंगे तो आना चाहिए मेरे ख्याल से ये जाएगा minus twelve times three upon four, and this is your final answer. Okay, एक बार इसको फिर से चेक कर लेते हैं क्या हमने सही किया है या नहीं। मेरा ख्याल ये सही है, ठीक है, ये सही है। तो आप इसका फटाक से स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बाद मैं आपको इस एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा, जल्दी से ले लीजिए। I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए इसको रब करते हैं। तो स्टूडेंट देखेंगे इस क्वेश्चन हमसे क्या करने कह रहा है, कहता है थ्री एक्स स्क्वायर की whole power minus three into x की पावर नाइन की पावर टू अपॉन थ्री। तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, इसको हम लिखेंगे, पहली बात पावर निगेटिव है तो अपॉन वन करना लाजमी है, ठीक है। इसको रेसिप्रोकल कर देंगे तो पावर क्या हो जाएगी हमारी, पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है। पावर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी।
तो स्टूडेंट जैसा कि मैं आपको बता रहा था, ये डायरेक्ट हो जाएगा x की power nine into two upon three, three one ज़ा थ्री थ्री ज़ा, तो देखिए वन की पावर थ्री हो जाएगा तो वो वन ही रहेगा, थ्री की पावर थ्री हो जाएगा तो वो ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, x की पावर टू इंटू थ्री हो जाएगा तो वो बन जाएगा x की पावर सिक्स, ठीक है, इंटू ये हो जाएगा सीधा सीधा x की पावर थ्री ये बचा है और टू से जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हो जाएगा x की पावर सिक्स, अपॉन में कुछ नहीं तो अपॉन में वन कर दीजिए, ठीक है। X की पावर सिक्स से x की पावर सिक्स कैंसिल आउट हो गया, आंसर कितना आया one upon twenty seven, okay, और यही आपका फाइनल आंसर हो गया। उसी तरीके से हम क्वेश्चन नंबर नाइन का सेकेंड पार्ट भी देखेंगे। एट एक्स की पावर फोर की power one upon three divided by x की पावर वन अपॉन थ्री, तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, देख लीजिए। ये हो जाएगा एट की power one upon three into x की power four into one upon three, ठीक है, इसको एक थोड़ा नीचे लिखिए ताकि कंफ्यूज ना हो आप, डिवाइडेड बाय एक्स की पावर वन अपॉन थ्री, ठीक है। जाहिर सी बात ये ब्रैकेट में था तो पहले इसको सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा टू की power three into one upon three into ये हो जाएगा एक्स की power four upon three divided by x की power one upon three, cancel out हो गया, ये क्या हो जाएगा एक्स की पावर टू एक्स की power four upon three, divide के साइन को हम अपॉन में कर देंगे, हो जाएगा एक्स की पावर वन अपॉन थ्री, ठीक है। अब देखिए अगर मैं सिर्फ इस चीज़ को देखूं, ये कुछ इस तरीके का आपको नहीं दिख रहा है, ए की पावर एम अपॉन ए की पावर एन, और ये होता क्या है, ये होता है ए की पावर एम माइनस एन, ठीक है। उसी तरीके से हम इसकी भी पावर को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, फोर अपॉन थ्री में से वन अपॉन थ्री माइनस करेंगे तो कितना बचेगा देखिए, टू एक्स अपॉन में आएगा थ्री, ऊपर भी आएगा थ्री, चार में से एक जाएगा बचेगा तीन, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, आंसर कितना बचा two x, and this is your final answer. Okay student, आप इसका फटाक से स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बाद मैं आपको इस एक्सरसाइज का नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा, जल्दी से ले लीजिए। I hope आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, तो चलिए इसको रब करते हैं। तो स्टूडेंट देखेंगे इस क्वेश्चन में हमसे क्या करने को कह रहा है। क्वेश्चन नंबर टेन का फर्स्ट पार्ट है थ्री की पावर टू की पावर जीरो प्लस थ्री की power minus four into three की power six plus one upon three की पावर माइनस टू। पहली बात, यहाँ पे थ्री की पावर नेगेटिव है तो सीधा हम क्या करेंगे, थ्री को फ्रैक्शन बनाएंगे। फ्रैक्शन बनाते कहते हैं अपॉन में वन करके, इसको ब्रैकेट कर दीजिए, ठीक है, समझिएगा थोड़ा। थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन, नाइन की पावर जीरो, पलट के आंसर कितना आ जाएगा वन, ठीक है। किसी भी नंबर की पावर अगर जीरो हो गई तो उसका आंसर कितना आता है, वन आता है, ठीक है। ये बात मैं आपको बता चुका हूँ।
इसको रेसिप्रोकल करेंगे तो पावर क्या हो जाएगी, माइनस फोर से प्लस फोर हो जाएगी, तो ये हो जाएगा वन अपॉन थ्री की पावर फोर इंटू थ्री की पावर सिक्स। फिर वही चीज़, अगर हम इसको रेसिप्रोकल करते हैं तो पावर माइनस टू से क्या हो जाएगी, प्लस टू हो जाएगी, ठीक है। देखिएगा कई स्टेप साथ लेके चल रहा हूँ, ठीक है। पहले जाहिर सी बात है बॉडमास के हिसाब से पहले हम इंटू करेंगे एडिशन और मल्टीप्लिकेशन में, तो हो जाएगा वन प्लस, समझिएगा मेरी बात, ये हो जाएगा वन की पावर फोर तो वन ही रहेगा, थ्री की पावर फोर इंटू थ्री की पावर सिक्स प्लस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, नाइन आएगा, ठीक है। अपॉन में वन कर दीजिए, हो जाएगा वन प्लस थ्री की पावर सिक्स अपॉन थ्री की पावर फोर प्लस नाइन, ठीक है। वन को थ्री की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो थ्री की पावर सिक्स आ गई, थ्री की पावर फोर को वन से मल्टीप्लाई किया तो थ्री की पावर फोर आ गई, ठीक है। वन प्लस आपस में पावर क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी, प्लस नाइन, ये हो जाएगा वन प्लस थ्री की power two plus nine, one plus three की पावर टू का मतलब क्या है, नाइन ही तो है, नौ नौ अट्ठारह और एक उन्नीस, and nineteen is your final answer. Okay, अच्छा माफ़ करिएगा गर्मी बहुत है। उसी के हम क्वेश्चन नंबर टेंथ का सेकंड पार्ट भी देखेंगे। नाइन की power five upon two minus three into five की power zero minus one upon eighty one की power minus one upon two. देखिए इसको कैसे करेंगे। नाइन को लिख सकते हैं हम थ्री का square into five upon two minus three into five की पावर जीरो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा सीधा सीधा। पावर निगेटिव है, रेसिप्रोकल कर देंगे तो पावर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है। टू से टू कैंसिल आउट हुआ, थ्री की पावर थ्री की पावर फाइव यानी three into three into three into three into three, answer आएगा आपका टू फोर्टी थ्री, ठीक है, आप कर लीजिएगा। माइनस थ्री इंटू वन, ठीक है, थ्री पॉइंट वन नहीं लिखा है, कंफ्यूज मत होइएगा, डॉट का मतलब होता है इंटू, थ्री इंटू वन का मतलब क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, माइनस इसको हम लिख सकते हैं नाइन अपॉन वन का whole square into one upon two, ठीक है। एटी वन का एटी वन स्क्वायर होता है नाइन का, और वन का वन को हम वन का स्क्वायर लिख सकते हैं। ऊपर नीचे दोनों स्क्वायर स्क्वायर रहेगा तो हमने उस पावर को कॉमन लेके बाहर लिख दिया, ठीक है, by the laws of exponent, आप पहले पढ़ के आए हैं। टू से टू कैंसिल आउट हो गया, two forty three minus three minus nine, ठीक है, two forty three minus minus मिलके प्लस हो जाएगा, कितना हो जाएगा, माइनस बारह। टू फोर्टी थ्री में से बारह जाएगा, कितना बचेगा, two thirty one, and this is your final answer. तो स्टूडेंट आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक करें, मेहनत बहुत लगती है, आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से गर्मी में पंखा बंद करके बना रहा हूँ आपके लिए। कमेंट करें, और इन दोनों से ख़ास बात कि इस वीडियो को उन बच्चों तक, खासकर उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग की फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.